Hello friends, UK knitting में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ladies sweater, cardigan, कोटी, jacket, gents half sweater, full sweater, jacket, girls sweater, girls top, girls kurti, बच्चों के ऑल प्रोजेक्ट, कैप, ब्लैंकेट आदि में अप्लाई कर सकते हैं। बनके बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने फोर के मल्टीपल में फंदे डालने हैं, प्लस वन फंदा एक्स्ट्रा डालेंगे। दस नंबर की सिलाई में हम इस पैटर्न को बना लेंगे। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, BORDER कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड। अब नेक्स्ट हमारा पैटर्न बनना स्टार्ट हो जाएगा। तो देखिए, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, तीन फंदे उल्टे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा। अब नेक्स्ट इन्हीं चार फंदों का प्रोसेस रिपीट होगा। धागा अपनी साइड करेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, तीन फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा। नेक्स्ट सेम प्रोसेस रिपीट होगा, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड। लास्ट में हमारे तीन फंदे उल्टे आ जाएंगे और लास्ट का फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए, ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए, पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे सीधे, तीन फंदे सीधे बुनेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर धागा पीछे, तीन फंदे सीधे बुनेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे, लास्ट में हमारे तीन फंदे सीधे आ जाएंगे और लास्ट वाला फंदा उल्टा आ जाएगा। तो देखिए, रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की थर्ड रो। अब थर्ड रो में देखिए, पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन, धागा पीछे कर लेंगे। अब नेक्स्ट देखिए जो सीधा फंदा है इसकी चेन में आएंगे, फर्स्ट होल छोड़ेंगे, सेकंड होल छोड़ेंगे। देखिए जो थर्ड होल दिखाई दे रहा है इसमें सिलाई डालेंगे, एक मीडियम लूज फंदा बना लेंगे इस तरीके से देखिए। फिर नेक्स्ट फंदा सीधा आ जाएगा, फिर उसी होल में हम सिलाई डालेंगे, एक और मीडियम लूज फंदा बना लेंगे, ये देखिए। फिर धागा अपनी साइड। अब नेक्स्ट हमने सेम प्रोसेस रिपीट करना है, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, धागा पीछे कर लेंगे। अब देखिए नेक्स्ट सीधे फंदे में हमारा पैटर्न आएगा, फर्स्ट होल छोड़ेंगे, सेकंड होल छोड़ेंगे, थर्ड होल में सिलाई डालेंगे, एक मीडियम लूज फंदा बनाएंगे, फिर एक फंदा सीधा आ जाएगा। फिर उसी होल में हम सिलाई डालेंगे, एक और मीडियम लूज फंदा बनाएंगे इस तरीके से देखिए। फिर धागा अपनी साइड करेंगे। अब नेक्स्ट हम सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे, एक, दो, तीन, तीन फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे करेंगे। नेक्स्ट हमारा सीधे फंदे में पैटर्न आएगा, फर्स्ट होल छोड़ेंगे, सेकंड होल छोड़ेंगे और थर्ड होल में हम सिलाई डालेंगे, एक मीडियम लूज फंदा बना लेंगे। फिर नेक्स्ट फंदा सीधा, फिर उसी होल में हम सिलाई डालेंगे, एक और मीडियम लूज फंदा बनाएंगे, धागा अपनी साइड, तीन फंदे उल्टे, धागा पीछे करेंगे, सीधे फंदे में हमारा पैटर्न आएगा। थर्ड होल में हम सिलाई डालेंगे, एक मीडियम लूज फंदा बनाएंगे, नेक्स्ट फंदा सीधा आ जाएगा। फिर उसी होल में हम सिलाई डालेंगे, एक और मीडियम लूज फंदा बना लेंगे, धागा अपनी साइड, तीन फंदे लास्ट में उल्टे आ जाएंगे और लास्ट का फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए फोर्थ रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे करेंगे। अब नेक्स्ट हमारे तीन फंदे सीधे आएंगे, एक, दो, तीन, धागा अपनी साइड। अब देखिए जो एक्स्ट्रा फंदे हैं इनको हम बिना बुने उतारेंगे, नेक्स्ट फंदा उल्टा बुनेंगे। फिर देखिए जो एक्स्ट्रा फंदा है इसको हम बिना बुने उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, धागा अपनी साइड। अब देखिए नेक्स्ट देखिए जो एक्स्ट्रा फंदा है इसको बिना बुने उतारेंगे, एक फंदा उल्टा, फिर एक्स्ट्रा फंदा बिना बुने, धागा पीछे कर लेंगे, तीन फंदे सीधे, धागा अपनी साइड करेंगे। अब देखिए एक्स्ट्रा फंदा बिना बुने, नेक्स्ट फंदा बुन के आएगा, फिर एक्स्ट्रा फंदा बिना बुने, धागा पीछे, तीन फंदे सीधे, धागा अपनी साइड। अब देखिए जो एक्स्ट्रा फंदा है इसको हम बिना बुने उतारेंगे, नेक्स्ट फंदा उल्टा आ जाएगा, फिर नेक्स्ट फंदा बिना बुने, धागा पीछे, तीन फंदे सीधे, लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फिफ्थ रो। अब फिफ्थ रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे। अब देखिए जो नेक्स्ट उल्टा फंदा है और एक्स्ट्रा फंदा, इन दोनों को एक साथ बुनेंगे। तो सीधी साइड से सिलाई डालेंगे, दो का एक करेंगे, फिर एक फंदा सीधा आ जाएगा। अब देखिए नेक्स्ट एक्स्ट्रा फंदा और तीन जो उल्टे फंदे हैं इनमें से पहले नंबर का फंदा, इन दोनों को एक साथ बुनेंगे। तो देखिए ये जो एक्स्ट्रा फंदा है इसको इस तरीके से पलटाएंगे और दो का एक करेंगे। तो बैक साइड की तरफ से सिलाई डालेंगे और दो का एक कर लेंगे, फिर धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा आ जाएगा, फिर धागा पीछे। अब देखिए नेक्स्ट उल्टा फंदा और एक्स्ट्रा फंदा एक साथ बुनेंगे। तो सीधी साइड से सिलाई डालेंगे, दो का एक करेंगे, एक फंदा सीधा, नेक्स्ट एक्स्ट्रा फंदा ऐसे पलटा लेंगे और देखिए एक्स्ट्रा फंदा और ये जो उल्टा फंदा है इन दोनों को एक साथ बुनेंगे, दो का एक करेंगे। तो बैक साइड की तरफ से सिलाई डालेंगे, दो का एक करेंगे, फिर एक फंदा उल्टा आ जाएगा, धागा पीछे, दो का एक करेंगे, सीधी साइड से सिलाई डालेंगे, दो का एक करना है, फिर एक फंदा सीधा, नेक्स्ट फंदा पलटा लेना है, फिर दो का एक करना है, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, दो का एक करेंगे, सीधी साइड से सिलाई डालेंगे, दो का एक, एक फंदा सीधा, फिर देखिए एक्स्ट्रा फंदा इस तरीके से पलटाएंगे, फिर दो का एक करेंगे, लास्ट में हमारे दो फंदे उल्टे आ जाएंगे और एक फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से सिक्स रो। अब सिक्स रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे। रॉन्ग साइड से हमने सिक्स रो को सीधा बुनते हुए कंप्लीट करना है। रॉन्ग साइड से हमारी सिक्स रो सीधी आएगी। सेम प्रोसेस को रिपीट करते हुए रॉन्ग साइड से अपनी सिक्स रो कंप्लीट कर लेंगे।
ये देखिए रॉन्ग साइड से हमारे पैटर्न की सिक्स रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की सेवन्थ रो। अब सेवन्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। सेवन्थ रो को हमने फ़र्स्ट रो की तरफ़ बुनते हुए कंप्लीट करना है। इन्हीं छह सिलाइयों के पैटर्न को हमने बार बार रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.